हेलो बेटा, पिछले वीडियो में बेटा हमने क्वेश्चन अट्ठावन तक एक्सप्लेन कर दिए थे। आ, इस वीडियो में बेटा हम अट्ठावन से आगे के क्वेश्चन एक्सप्लेन करने वाले हैं, जिसमें बेटा हमारा उनसठवां क्वेश्चन है कि 10 डायोप्टर और माइनस पाँच डायोप्टर क्षमता वाले दो पतले लेंस संपर्क में रखे हैं। तो बेटा P1 कितना दे रखा है इसका? प्लस दस डायोप्टर, P2 कितना दे रखा है? माइनस पाँच डायोप्टर, क्योंकि क्षमता है, क्षमता को P से प्रदर्शित करते हैं। इस संयुक्त लेंस से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर, संयुक्त लेंस से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर, यानी u बराबर कितना दे रखा है? 30 सेंटीमीटर। दो सेंटीमीटर लंबी वस्तु, वस्तु की लंबाई कितनी होती है? ओ, वस्तु की लंबाई दे रखी है दो सेंटीमीटर, मुख्य अक्ष के लंबवत रखी है। वस्तु के प्रतिबिंब की लंबाई तथा उसकी प्रकृति ज्ञात कीजिए। तो हमें वस्तु के प्रतिबिंब की लंबाई और उसकी प्रकृति क्या करनी है? ज्ञात करनी है। तो P1 दे रखा है दस, तो P1 दे रखा है दस डायोप्टर, ठीक है। P2 दे रखा है माइनस का पाँच डायोप्टर, और यू कितना था? तीस, और O दे रखा है दो सेंटीमीटर। आई निकालना है मैं तो सबसे पहले संयुक्त लेंस की क्षमता का सूत्र लगाएंगे, P बराबर P one plus P two, P one P two दे रखे हैं दस माइनस पाँच, यानी कितना आ गया? पाँच डी। अब निकाल लेंगे इसकी फोकस दूरी, एफ बराबर सौ बट्टे पी, पी कितना आया? पाँच, पाँच से सौ को काट दो, कितना आ गया? बीस सेंटीमीटर। अब लेंस के सूत्र से, लेंस का सूत्र लाएं वन अपॉन एफ बराबर वन अपॉन वी माइनस के वन अपॉन यू. एफ कितना है? बीस, वन अपॉन वी, यू कितना है? यू कितना था? माइनस का तीस, तो यू के स्थान पर लिख देंगे माइनस का तीस, माइनस माइनस हो गया ये प्लस, एक बट्टा तीस इधर पक्षांतर कर दो, माइनस का एक बट्टा तीस हो गया। एलसीएम ले लो, कितना आ गया? साठ, बीस का साठ में भाग दो तीन बार, तीस का साठ में भाग दो दो बार, तीन में से दो कम कर दो, एक बट्टे साठ, यानी वी बराबर कितना आ गया? साठ सेंटीमीटर। वी बराबर कितना आ गया? साठ सेंटीमीटर। अब लगा दो आवर्धन का सूत्र, v अपॉन यू बराबर आई अपॉन ओ, यहाँ पर v का मान कितना निकल के आया? साठ, यू का मान कितना था? माइनस के तीस, आई हमें ज्ञात करना है, ओ कितना था? ओ था दो सेंटीमीटर, तो दो सेंटीमीटर, ठीक है। इधर बचा दो, दो दूनी चार, आई बराबर कितना आ गया? माइनस का चार सेंटीमीटर। इसका मतलब प्रतिबिंब उल्टा बनेगा, माइनस चिन्ह आ रहा है यहाँ पे, प्रतिबिंब कैसा बनेगा? उल्टा बनेगा।
इसके बाद है बेटा क्वेश्चन नंबर साठ। क्वेश्चन नंबर साठ में क्या कहा है, दो लेंसों को जिनकी क्षमताएँ क्रमशः थ्री डी और माइनस पाँच डी हैं, मिलाकर एक संयुक्त लेंस बनाया गया। संयुक्त लेंस से 50 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी वस्तु के प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात कीजिए। यानी प्रतिबिंब की स्थिति पूछ रहा है, इसका मतलब वी का मान ज्ञात करना है। संयुक्त लेंस से 50 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु रखी है तो यू बराबर दे रखा है माइनस का 50, पी वन दे रखा है तीन डायोप्टर, पी टू दे रखा है माइनस का पाँच डायोप्टर। ठीक है बेटा, तो पी वन दे रखा है तीन, पी टू दे रखा है माइनस का पाँच। तो यहाँ पर बेटा पी वन लिख लिया हमने कितना, तीन डायोप्टर, पी टू कितना दे रखा है माइनस का पाँच डायोप्टर, यू कितना है माइनस का पचास। पचास सेंटीमीटर की दूरी पर ही रखी है वस्तु, संयुक्त लेंस से पचास सेमी की दूरी पर रखी वस्तु, वस्तु के तो प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात करनी है हमें इसके, यानी वी का मान निकालना है। तो संयुक्त लेंस की क्षमता P बराबर P one plus P two, P one कितना है तीन, पी टू कितना है माइनस पाँच, यानी क्षमता कितनी आ गई दो डायोप्टर। अब फोकस दूरी निकालनी है, एफ बराबर सौ बट्टे माइनस दो, तो एफ कितना आ गया माइनस के पचास। इसका मतलब <clears throat> संयुक्त लेंस किसकी तरह कार्य कर रहा है, अवतल लेंस की तरह, क्योंकि माइनस आ रहा है एफ का। तो लेंस के सूत्र से वन अपॉन एफ बराबर वन अपॉन वी माइनस के वन अपॉन यू. एफ कितना आया माइनस का एक बट्टे पचास, वी हमें ज्ञात करना है, और यू कितना है माइनस का पचास, तो ये माइनस का पचास माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस एक बट्टे पचास, एक बट्टे पचास को इधर ले आओ माइनस का एक बट्टे पचास, एलसीएम कितना आ जाएगा पचास माइनस एक और माइनस एक, माइनस के दो बट्टे पचास, तो वी बराबर दो ते पचास काट दो, कितना आ गया पच्चीस सेंटीमीटर, कितना आ गया पच्चीस सेंटीमीटर। यहाँ पर ये पच्चीस सेंटीमीटर, ठीक है, तो वस्तु की ओर ही बनेगा, इसीलिए वस्तु की ओर बनेगा, इसीलिए यहाँ पर ऋणात्मक चिन्ह आया है, माइनस का चिन्ह, ठीक है, क्योंकि बाईं ओर ही प्रतिबिंब बनेगा। जैसे वस्तु बाईं ओर रखी थी तो माइनस पचास लिया था, ऐसे ही प्रतिबिंब भी किधर रखा बनेगा बाईं ओर, इसीलिए माइनस चिन्ह आया यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर है इकसठ, दो लेंसों को जिनकी क्षमताएँ पंद्रह पॉइंट पाँच डी तथा माइनस पाँच पॉइंट पाँच डी हैं, संयुक्त करके एक लेंस बनाया गया। इस संयोग से तीस सेंटीमीटर की दूरी पर तीन सेंटीमीटर लंबी वस्तु रखी गई है। प्रतिबिंब की लंबाई ज्ञात की तो P1 कितना दे रखा है बेटा? पंद्रह पॉइंट पाँच। पी टू कितना दे रखा है? माइनस पाँच पॉइंट पाँच। संयोग से तीस सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु रखी है तो यू बराबर कितना दे रखा है? माइनस का तीस सेंटीमीटर। ओ कितना दे रखा है? तीन सेंटीमीटर। तो प्रतिबिंब की लंबाई यानी आई ज्ञात करनी है हमें, ठीक है। तो P1 कितना दे रखा है? पंद्रह पॉइंट पाँच। तो P1 दे रखा है पंद्रह पॉइंट पाँच डायोप्टर और P2 कितना दे रखा है? माइनस के पाँच पॉइंट पाँच डायोप्टर। तो P2 दे रखा है माइनस के पाँच पॉइंट पाँच डायोप्टर। यू कितना दे रखा है? यू दे रखा है तीस सेंटीमीटर। तो यू बराबर दे रखा है माइनस के माइनस के तीस सेंटीमीटर। ओ वस्तु की लंबाई कितनी है? तीन सेंटीमीटर वस्तु की लंबाई। प्रतिबिंब की लंबाई आई पूछ रहा है वो, क्या पूछ रहा है? प्रतिबिंब की लंबाई। तो यहाँ पर लिखेंगे संयुक्त लेंस की क्षमता, क्योंकि हमें क्षमताएँ दे रखी हैं अलग अलग। तो P बराबर P one plus P two यानी पंद्रह पॉइंट पाँच माइनस के पाँच पॉइंट यानी कितना आ गया? दस डी। अब इसकी फोकस दूरी निकाल लो तो फोकस दूरी एफ बराबर सौ बट्टे पी और पी कितना है? दस। तो पी है दस, तो दस से सौ के बार कट जाएंगे दस बार, तो यानी एफ कितना आ गया? दस सेंटीमीटर। अब लेंस के इसका मतलब है संयुक्त लेंस किसकी तरह कार्य करेगा? उत्तल लेंस की तरह, क्योंकि एफ प्लस में आ रहा है। अब लेंस के सूत्र से वन अपान एफ बराबर वन अपान वी माइनस के वन अपान यू. एफ कितना है? दस, यू कितना है? माइनस के तीस, तो माइनस माइनस हो गया प्लस एक बट्टे तीस, एक बट्टे तीस इधर पच्छा अंदर कर दो, माइनस का एक बट्टे तीस हो गया। तीस और दस का एलसीएम कितना आ गया? तीस। दस का भाग दो इसमें तीन बार, तीस का भाग दो एक बार, तीन में से एक घटा दो कितना बचा? दो। दो से तीस काट दो पंद्रह बार, यानी वी कितना आ गया बेटा? पंद्रह सेंटीमीटर। वी कितना आ गया? पंद्रह सेंटीमीटर। तब we upon you बराबर आई अपॉन ओ, तो वी कितना आया बेटा? पंद्रह सेंटीमीटर और यू कितना था? तीस सेंटीमीटर। तो पंद्रह बट्टे माइनस तीस आई बट्टे तीन, पंद्रह से इसे काट दो, क्या बार कट गया? दो बार, तो दो का आई में गुणा करेंगे तो माइनस का टू आई बट्टे तीन, यानी ये, तो इसका मतलब प्रतिबिंब कैसा बनेगा? उल्टा बनेगा, इसीलिए माइनस चिन्ह आ रहा है। प्रतिबिंब कैसा बनेगा? उल्टा बनेगा। क्वेश्चन नंबर अगला है बेटा, क्वेश्चन नंबर बासठ, एक पतले उत्तल लेंस तथा एक पतले अवतल लेंस की क्षमताओं का, क्षमताओं के परिणामों, परिमाणों का अनुपात तीन बट्टे दो है। तो यानी इसकी क्षमताओं का अनुपात कितना है? तीन बट्टे दो। तो एक अवतल है, एक कैसा लेंस है अवतल और एक है उत्तल। तो एक की फोकस दूरी होगी माइनस में, एक की क्षमता होगी माइनस में, एक की क्षमता होगी प्लस में। तो P one upon P two minus के तीन बट्टे दो, ठीक है। तो एक उत्तल लेंस है, एक अवतल लेंस है, तो दोनों की क्षमता का अनुपात है तीन बट्टे दो। तो एक की क्षमता माइनस में, एक की क्षमता प्लस में, इसीलिए हमने यहाँ पर लिख दिया है पी वन बट्टे पी टू माइनस के तीन बट्टे दो। जब वे संपर्क में रखे जाते हैं तो इनकी तुल्य फोकस दूरी तीस सेंटीमीटर हो जाती है। तो टोटल फोकस दूरी कितनी है इसकी? तीस सेंटीमीटर। इनकी अलग अलग फोकस दूरियाँ ज्ञात कीजिए, हमें इनकी अलग अलग फोकस दूरियाँ ज्ञात करनी है, ठीक है। तो दिया है हमें पी वन बट्टे पी टू बराबर तीन बट्टे दो माइनस के माइनस के तीन बट्टे दो, ठीक है, माइनस के तीन बट्टे दो। पी बराबर क्या होता है? One upon F, P two भी होता है वन अपॉन एफ। तो यहाँ पे पी वन के स्थान पर हमने वन अपॉन एफ वन लिख दिया, पी टू के स्थान पर वन अपॉन एफ टू लिख दिया। पहली चौथी करेंगे, एफ टू का मल्टीप्लाई एक में होगा तो ये हो जाएगा एफ टू बट्टे एफ वन। तो यहाँ से एफ टू को निकालेंगे तो एफ टू क्या हो जाएगा? माइनस के तीन बट्टे दो एफ वन, एफ टू बराबर माइनस के तीन बट्टे दो एफ वन, इसे मान लेंगे समीकरण एक। तुल्य फोकस दूरी कितनी दे रखी है? तीस सेंटीमीटर। तो यहाँ पर तुल्य फोकस दूरी लगाएंगे वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two, क्योंकि संयुक्त लेंस की फोकस दूरी यही होती है वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two. F दे रखा है हमें, तुल्य फोकस दूरी कितनी दे रखी है? तीस सेंटीमीटर। तो एफ के स्थान पर कितना लिख देंगे? तीस, वन अपॉन एफ वन, और एफ टू कितना निकाला हमने? माइनस के तीन बट्टे दो एफ वन। तो यहाँ लिख देंगे माइनस के तीन, ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा तीन बट्टे दो एफ वन, दो ऊपर पहुँचेगा, पहली चौथी कर देंगे तो एफ वन और थ्री एफ वन का एलसीएम ले लो, कितना आ गया? Three F one, F one से एफ वन कट गया, तीन बचा, तीन एक कम तीन, और ये तो इससे कट गया तो तीन में से दो घटा दो, कितना बचा? एक, एक बट्टे थ्री एफ वन। तो यहाँ से थ्री एफ वन इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे और इसका इसमें, तो थ्री एफ वन बराबर कितना हो जाएगा? तीस। तो एफ वन बराबर तीस बट्टे तीन, यानी एफ वन कितना आ गया? दस सेंटीमीटर। एफ वन कितना आ गया बेटा? दस सेंटीमीटर। अब एफ वन का मान रख दो समीकरण एक में, ये एफ वन का मान है, इस मान को रख दो यहाँ पर इसके स्थान पर, इसके स्थान पर रखेंगे तो एफ टू बराबर माइनस के तीन बट्टे दो, दो ते दस काट दो, क्या बार पाँच बार, पाँच तीय पंद्रह, तो दूसरी फोकस दूरी कितनी आ गई बेटा? माइनस के पंद्रह, क्योंकि एक लेंस उत्तल था एक लेंस अवतल था, तो उत्तल की फोकस दूरी प्लस में आ गई, अवतल की फोकस दूरी माइनस में आ गई। ठीक है बेटा। अगला है बेटा क्वेश्चन नंबर तिरसठ, दो पतले लेंस संपर्क में रखे गए हैं, लेंस की फोकस दूरी 30 सेंटीमीटर है, यदि संयोजन की फोकस दूरी पंद्रह संयोजन की फोकस दूरी यानी तुल्य फोकस दूरी, संयोजन की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर हो तो दूसरे लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। यदि एक समान फोकस दूरी के विपरीत प्रकृति वाले दो लेंसों को संपर्क में रखा जाए तो लेंसों की क्षमता क्या होगी। ठीक है बेटा, तो इसका मतलब है यहाँ पे दो पतले लेंस संपर्क में रखे हैं, लेंस की फोकस दूरी, एक लेंस की फोकस दूरी 30 सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर बेटा एक लेंस की फोकस दूरी एफ वन लिख दिया हमने 30 सेंटीमीटर। फिर कह रहा है संयोजन की फोकस दूरी यानी तुल्य फोकस दूरी कितनी दे रखी है, एफ पंद्रह सेंटीमीटर, तुल्य फोकस दूरी कितनी दे रखी है पंद्रह सेंटीमीटर। दूसरे लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए, तो पहले दूसरे लेंस की फोकस दूरी निकाल लेते, तो संयोजन की फोकस दूरी वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two, F F कितना दे रखा है पंद्रह सेंटीमीटर, एफ वन कितना दे रखा है तीस सेंटीमीटर, इधर पक्षांतर कर लो इसे, एलसीएम कितना आ जाएगा तीस, तो पंद्रह दूनी तीस, दो में से एक घटा दो एक बट्टे तीस, यानी एफ टू कितना आ गया तीस सेंटीमीटर आ गया, यानी दूसरे लेंस की फोकस दूरी कितनी है तीस सेंटीमीटर। फिर आगे क्वेश्चन में कहा है यदि एक समान फोकस दूरी के विपरीत प्रकृति वाले लेंसों को संपर्क में रखा जाए तो देखो एक समान फोकस दूरी इसका मतलब है F one F one F two के बराबर है, किसके बराबर है एफ वन एफ टू के बराबर है, लेकिन विपरीत प्रकृति का है, किसी प्रकृति का है विपरीत प्रकृति का, तो एफ वन एफ है और एफ टू क्या है माइनस एफ, लेकिन दोनों की प्रकृति बराबर है एफ वन एफ और एफ टू माइनस एफ। तो यहाँ पे लिख दिया हमने वन अपॉन एफ बराबर वन अपॉन एफ माइनस के वन अपॉन एफ, ये कट जाएगा जीरो बचेगा, तो एफ को यहाँ जीरो को इसके स्थान पर लिख सकते हैं, तो जीरो का भाग देंगे कितना आ जाएगा एफ इनफाइनाइट। अब क्षमता निकाल लो, पी बराबर वन अपॉन एफ, इनफाइनाइट का वन भाग देंगे कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा, कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा। इसके बाद चौंसठवां क्वेश्चन है, एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी पंद्रह सेंटीमीटर है, तो उत्तल लेंस की फोकस दूरी कितनी है पंद्रह सेंटीमीटर, वो उत्तल लेंस की फोकस दूरी है दस सेंटीमीटर, तो एफ वन बराबर है दस सेंटीमीटर। अवतल लेंस की फोकस दूरी है पंद्रह पचास सेंटीमीटर, तो अवतल लेंस की फोकस दूरी कितनी है पचास सेंटीमीटर।
पच्चीस सेंटीमीटर दूरी पर रखी वस्तु के प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात कीजिए। ठीक है, प्रतिबिंब की स्थिति निकालनी है। ठीक है, तो पहले इस संयोजन की टोटल फोकस दूरी निकाल लेंगे, एफ वन का मान रखेंगे, एफ टू का मान रखेंगे, इसे सॉल्व कर लेंगे। तो ये कितना आ गया, पचास बट्टे चार। ठीक है, संयुक्त फोकस दूरी। अब लेंस के सूत्र को लगाएंगे, वन अपॉन एफ बराबर वन अपॉन we minus के वन अपॉन एफ। पहली चौथी करेंगे, चार ऊपर पहुंच जाए, चार बट्टे पचास, यू का मान रख दें माइनस के पच्चीस, इधर पक्षांतर कर लेंगे इसे, एलसीएम कितना आ जाएगा पचास, पचास से ये कट गया, पच्चीस दूनी पचास, चार में से दो घटा दो, दो बट्टे पचास, यानी वी कितना आ गया पच्चीस सेंटीमीटर। Thanks for watching.